मैं एक कश्मीरी पंडित हूँ भारतियता की भावना का सच्चे मन से विश्वास करने वाला इस देश का एक शांती पूरुन अहिंसक धर्म निर्पेक शिक्षित कानून का आदर करने वाला देशभक्त नागरिक 26 साल पहले आज ही के दिन मुझे अपने घर से बेघर कर दिया गया ये मेरी कहानी है 1999 के शरद रितू के आते आते कश्मीर में आतंक वादियों का बूल बाला था राज्जे सरकार ने अपनी सभी जिम्मेदारियों का त्याक कर दिया था इसी प्रकार का कोई परशासर नहीं रह गया था आतंकियों के फर्मानों ने कश्मीर घाटी को अपने लपेटे में ले लिया था ऐसा लगता था जैसे भारती होना मानो एक गाली हो आतंक वादी हिट लिस जारी करने में लगे हुए थे हर वो शक्स जो भारत समर्थक था उसे मुखबिर करार दिया जाता था उसको मारना जिहाद था और पुन्य भी प्रमुक कश्मीरी पंडितों को पहले से निशाना बना कर मारा जा रहा था सामाजिक कारेकरता टीकालाल टपलू को सरयाम दिन दहारे श्रिनगर में मारा गया नीलकंट गंजू को करनगर में मार दिया गया और उनका शव सडक पर कई घंटों तक पड़ा रहा वकील प्रेमनाथ भट की बेरहमी से डक्षिन कश्मीर के अनंतनाक शेतर में हत्या की गई अंगिनत अज्यात पंडितों की निर्म मत्याएं की गई संदेश स्पष्ट था 4 जनवरी 1990 को आफ़ताब समाचार पत्र में हिजबल मुझाइदिन ने प्रेस विग्यप्ती प्रकाशित करके सबी हिंदों से घाटी छोड़ने के लिए कहा एक अन्य समाचार पत्र अलसाफा में भी यही प्रेस विग्यप्ती चपी जल्दी यही नोटिस कश्मीरी पंडितों के घरों के दर्वाजे पर चिपका दिये गए 19 जनवरी 1990 के उस दुर भाग ये परुन रात में कश्मीर को ऐसा ग्रहन लगा मानों अंधेरे ने प्रकाश को अपने आगोश में निगल लिया हो कश्मीर के हर कोने से हर नुकट से, हर सडक से, हर बाजार, हर गाउं से ऐसी आवाज बुलंद हुई जो पंडितों के लिए मौत का संदेश था हजारों लाखों का हजूम कश्मीर की सडकों पर उतर कर जहरीले नारों में उद्विश कर रहा था जो पहले कभी नहीं सुना था ना देखा गया था पूरे कश्मीर में मस्जदों से गोशना की जा रही थी कि कश्मीर पाकिस्तान बनेगा मुझाईदिनों के प्रशंसा में चारों तरफ गुंगान किया जा रहा था और भीड में खुले दौत पर बंदू के लहराई जा रही थी जागो जागो सुबा हुई रूस ने बाजी हारी है हिंद पे लर्जा तारी है अब कश्मीर की बारी है बार बार ये गाना मस्जदों से चलाया गया अगर कश्मीर में रहना है अल्ला अखबर कहना होगा ए जालिमों ए काफिरों कश्मीर हमारा चोड़ दो इन नारों का सिलसला मानो थमने का नाम नहीं ले रहा था एक बंद होता था तो दूसरा शुव हो जाता था इनी नारों में एक नारा था कश्मीर बनेगा पाकिस्तान पंडित आदमियों के बगएर पंडित आरतों के साथ ये नारा बार बार और जोर जोर से दोराया गया अब हमारे डर ने एक नया रूप ले लिया था परिवारों ने महिलाओं को स्टोर रूम में छुपा दिया ये कहने की जरूरत नहीं कि जब भीड हमला करे तो वो स्वैम को आग लगा ले उस रात के डर का कोई सानी नहीं मायूसी का एक ऐसा आलम था जिसका कोई अंत नहीं दिख रहा था संदेश स्पष्ट और तीर था रलिव गलिव या चलिव या तो हमारे साथ मिल जाओ या मर जाओ या भाग जाओ कोई ऐसा गाओं महला गली या जगा नहीं थी जहां इन नारों का शोर ना हो अधिकांश कश्मेरी पंडितों ने इन विपरीत परिस्तितियों में वो जो कुछ भी उनके साथ सामान और जान बचाने के लिए हो सकता था किया और किसी तरहां जान और मान बचाकर ट्रकों के तरपाल में छुपकर पसों आम किराये की टेक्सी बरकर भाग गए बड़े पैमाने पर पलायन शुरू हो गया सरकार, बुद्धी जीवियों, निर्पेक्षवादियों, देश के प्रती सत्भावना रखने वाले सब की अंतरात्मा सोने चली गई थी कोई भी इसके बारे में बोलने को तैयार नहीं था 19 जनवरी 1990 के बाद के दिनों में कश्मीरी पंडितों का गतले आम शुरू हो गया और कश्मीरी पंडितों पर अत्याचार की इंतिया होने लगी थी बांदीपुरा में शिक्षिका गिरे राज टिक्कू की गैंग रेप के बाद हत्या की गई इस तरह की सैंक्डों खबरे आम हो रही थी इस पर पूरी किताबे लिखी जा सकती है कि किस परकार से लोग आतंक वादियों से परताडित हो रहे थे और किस तरह प्रशासन मूख दर्शक बनकर कश्मीरी पंडितों पर हो रहे आत्याचारों को अंदेखा कर रहा था 1991 तक ज़्यादा तर पंडित खाटी से पलाइन कर गए और उन्हें जम्मू के दुर्गम स्थानों में कांटों वाँ धूल भरे टेंट शिवरों में रखा गया साथ हजार से ज़्यादा परिवारों ने पलाइन किया और उनको ऐसे शिवरों में रखा गया जहां शौचाले जैसी मूल भुत सुविधाय में नहीं थी एक परिवार को एक टेंट अलॉट किया गया जिसमें दस दस से कभी कभी साथ ही सोते थे निच्टा का नितान दभाओ था इन शिवरों में काफी बड़ी तादाद में बिमारी से मौतें भी हुई ज्यादातर मौतें साप के काटने और अत्यादिक गर्मी के कारण होई कश्मीरी पंडितों को मरने के लिए छोड़ दिया गया था पंडितों के हजारों घरों सैंकडों मंदिरों को जला दिया गया और जमीन में ढा दिया गया था ये सब एक बहुत सांसकर्टिक धर्म निर्पेक्ष भारत में हो रहा था जो पंडितों की छोटी संख्या अभी भी घाड़ी में रह रही थी उनके साथ नरसनहार किये गए थे आतरकवादियों ने दो महिने के बच्चों को भी नहीं बख्षा पंडित के पूरे पूरे गाउं को साफ कर दिया गया आज तक एक भी व्यक्ति को दोशी करार नहीं दिया गया हजारों पंडितों की हत्यावा नरसनहार की सजा तो दूर की कोड़ी है किसी ने इस नर्व सनहार और पनायन पर कोई इस परकार की चिंता प्रदश्च नहीं की हमारे घर सुने पड़े है मंदिर अपित पुरा है सब कुछ डहने को है 26 साल के बाद आज भी जम्मू के बाहरी इलाके में अपने इस देश में शर्नार्थी के रूप में कश्मीरी पंडित अभी भी शर्नार्थी शिवरों में रहते है और जहां उन्हें ज्यादा साहिता भी नहीं दी जा रही है आज की सोशल मीडिया की पीड़ी में जब दुनिया में कड़ी भी बढ़ रही है और लगबख सब कुछ उंगली की टिप पर उपलब्ध हो रहा है अब भी हमारे अपने देश के नागरिकों की उनके अपने देश में ही दुर्दशा बनी रहती है और उन्हें उनके हाल पर यूँ ही छोड़ दिया जाता है इस सब के बावजूद मैं आज भी मुमीद करता हूँ कि हमारे साथ इंसाफ हो जाहिंद